फ्रेंड्स, क्या हमें डीजल से या फिर जो टीटी ऑयल होता है, जो तारपीन तेल होता है, उससे अपने Bike या स्कूटर के engine को फ्लश करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? डीजल से engine flush करने से क्या फ़ायदा होता है, क्या नुकसान होता है, कब करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूँ। वैसे अगर डीजल की बात की जाए तो इससे पहले मैंने दो अलग अलग वीडियोज़ अपलोड किया है। एक वीडियो मैंने आपको केरोसिन, डीजल, Chain Cleaner और डब्ल्यू डी फोर्टी इन सबसे अपने Bike के चेन को क्लीन करके आपको प्रैक्टिकली शो किया है कि सबसे बेहतर तरीके से चेन को कौन सा प्रोडक्ट क्लीन करता है। वहीं दूसरा वीडियो जो था वो डीजल वॉश के ऊपर में था कि Bike या स्कूटर को डीजल से धोना चाहिए कि नहीं धोना चाहिए, इससे क्या-क्या फायदा और नुकसान हो जाता है। दोनों ही वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट है आप सबके लिए। देखो, अभी मैं अपने MECHANICAL TECH HINDI की इस टीम को थोड़ा एक्सपैंड कर रहा हूं, तो यहाँ पे अभी दो जॉब की वैकेंसी है। एक है video editor cum graphic designer का पोस्ट और दूसरा है कैमरामैन कम असिस्टेंट का पोस्ट। देखो, फ्रीलांसर का रिक्वायरमेंट नहीं है, ये फुल टाइम जॉब अपॉर्चुनिटी है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, आपको स्क्रीन पे यहाँ पे ईमेल आईडी दिखाई दे रहा, तो आप अपना डिटेल जो है वो यहाँ पे ईमेल जरूर से कर दे। चलिए हम लोग टॉपिक में वापस आते हैं। देखो, शुरुआत में मैं बहुत शॉर्ट में जिन्हें नहीं पता उन्हें Engine Flush के बारे में बताना चाहूंगा। देखो, जब भी हम अपने Bike या स्कूटर के engine ऑयल को चेंज करते हैं तो जो पुराना engine ऑयल engine के अंदर से निकलता है वो सिर्फ काला नहीं होता। अगर आप गौर करोगे तो उस engine ऑयल में आपको बहुत ज़्यादा गंदगी भी मिला हुआ दिखाई देगा। कार्बन डिपॉजिट होता है, सूट होता है, स्लज होता है और ये सारी गंदगी engine के अंदर जमा हो जाती है। जैसे जैसे हम अपने Bike या स्कूटर को चलाते जाते हैं, engine पुराना होते जाता है, वैसे वैसे engine के अंदर में engine के बहुत सारे पार्ट्स है, वहां पे जो स्लज है, जो गंदगी है, जो कार्बन डिपॉजिट, जो सूट वगैरह है, वो फॉर्म हो जाते हैं। अब बार बार फ्रेश engine ऑयल डालने से, engine ऑयल को बदलने से भी engine के अंदर जो चिपचिपे टाइप के ये जो हमारे सूट वगैरह जो स्लज है वो बाहर नहीं निकल पाते। तो engine के अंदर के इसी गंदगी को बाहर निकालने के लिए engine में Engine Flush को किया जाता है। वैसे चैनल पे Engine Flush के ऊपर में एक डिटेल प्रैक्टिकल वीडियो है, एक मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज है, जहां पे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप एकदम सिंपल तरीके से Engine Flush करने को सिखाया है। अगर आप वो वीडियो देख लोगे तो आप खुद से अपने Bike या स्कूटर को अपने घर में ही Engine Flush कर पाओगे। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही अपनी गाड़ियों में Engine Flush करने के लिए जिन प्रोडक्ट्स का मैं यूज करता हूं उनका बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दोनों जगह पे मिल जाएगा। हम लोग वापस आते हैं डीजल के ऊपर में। देखो, इस बात में पूरी सच्चाई है कि जो डीजल है यहाँ पे डिटर्जेंट एडिटिव्स मिला हुआ होता है, यहाँ पे मिक्स होता है। साथ ही डीजल में एंटी रस्ट और एंटी कॉरोजन जो एडिटिव्स है वो भी दिया हुआ होता है। तो डीजल सफाई के काम में आता है और सेम जो टीटी ऑयल जो तारपीन तेल होता है उसमें भी इसी तरह से डिटर्जेंट एडिटिव्स का यूज किया जाता है।
वहीं दूसरी तरफ जो engine शैम्पू होती है या जो engine flush का सॉल्वेंट होता है, लिक्विड होता है, वहां पे भी डीजल की तरह ही, टीटी ऑयल की तरह ही जो डिटर्जेंट हमारे एडिटिव्स हो गया या जो केमिकल प्रॉपर्टीज यहाँ पे होते हैं वहां पे भी प्रेजेंट होते हैं। डिफरेंट कहाँ पे आता है आप ये समझो, अगर आप डीजल से, तारपीन तेल से engine को फ्लश करते हो तो उससे engine को नुकसान नहीं होगा, बिल्कुल नुकसान नहीं होगा, आप इससे कर सकते हो। डीजल भी अच्छी तरह से जो engine है उसे क्लीन करता, इस बात में पूरी सच्चाई है। जस्ट फर्क ये हो जाता है कि जो हमारे engine शैम्पू होते हैं, जो सॉल्वेंट होते हैं, उनके केमिकल कॉम्पोजिशन में ये जो क्लीनिंग प्रॉपर्टीज है वो डीजल के मुकाबले ज़्यादा होती है, क्योंकि डीजल को नहीं बनाया जाता है क्लीनिंग करने के लिए। डीजल को बनाने का मेन पर्पस होता है कि भाई वो डीजल engine वाली गाड़ियों में engine के अंदर में जाए, वहां पे उसका अच्छी तरह से बर्निंग हो, जिससे कि डीजल engine वाली गाड़ियां ज़्यादा बेहतर तरीके से पावर को प्रोड्यूस करे। तो यहाँ पे प्राइमरी फंक्शन क्लीनिंग नहीं है, लेकिन जो सॉल्वेंट होते हैं, जो शैम्पू होते हैं, वहां पे फायदा ये हो जाता है कि उन्हें बनाया ही जाता है क्लीनिंग पर्पस के लिए, और खास करके engine के अंदर में जो चिपचिपे बहुत ज़्यादा स्लज गंदगी होती है वो बहुत आसानी से नहीं निकल पाती है। तो उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप देखते हो कि प्राइस तो ज़्यादा होता है, वहाँ पे क्वांटिटी तो कम होती है, ये सस्ते होते हैं वो महंगे होते हैं, लेकिन चूंकि बनाने का मेन पर्पस ही है भाई engine को फ्लश करना, engine को क्लीन करना, तो कहीं ना कहीं इनके मुकाबले थोड़े बेहतर तरीके से जो हमारे सॉल्वेंट वगैरह है वो काम करते हैं, जो हमारे शैम्पू वगैरह होते हैं, engine शैम्पू, वो काम करते हैं। बट इस बात में पूरी सच्चाई है कि भाई आप डीजल से करो, तारपीन तेल से करो, जो engine शैम्पू है, जो engine flush है उनसे करो, कोई भी पूरी तरह से engine के अंदर में गंदगी को नहीं निकाल पाता है। 19-20 का ही फर्क होता है, तो चॉइस आपका होने वाला है। मैं हालांकि रिकमेंड नहीं करूंगा, फिर भी डीजल से या फिर टीटी ऑयल से भी engine को फ्लश करने में नुकसान नहीं है, आप कर सकते हो। लेकिन चूंकि ये काम बार बार नहीं करना होता है, इन जनरल बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार डिपेंड करता है कि भाई engine ऑयल जो निकल रहा है उसमें कितनी ज़्यादा गंदगी भी निकल रही है, उसे देखते हुए engine को फ्लश करना होता है। तो कभी कभी करने का रिक्वायरमेंट होता है। तो मैं आपको अपनी तरफ से राय देना चाहूंगा कि आप engine शैम्पू का या बेहतर कंपनी का, जिसका भी आपका चॉइस है, आपकी मर्जी है, वैसे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जो मुझे बेस्ट लगता है, तो आप engine शैम्पू को या फिर जो engine जो हमारा फ्लश का जो सॉल्वेंट होता है, जो केमिकल लिक्विड होता है, आप उसे यूज करोगे तो वो इनके मुकाबले थोड़ा ज्यादा बेहतर हो जाता है। और कई बार ये भी हो जाता है कि जो डीजल है, हालांकि दोनों में सच्चाई है कि जो engine flush करते हो आप तो पूरा का पूरा जो अंदर लिक्विड है वो engine से बाहर नहीं निकलता है। Engine flush करने के बाद भी ये जो लिक्विड्स वगैरह है वो engine के अंदर में कुछ ही मात्रा में प्रेजेंट रह जाते हैं। तो अगर डीजल रह जाएगा तो वो engine को ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि वो engine ऑयल को ज़्यादा जल्दी पतला कर देता है। लेकिन अगर engine flush थोड़ा ही क्वांटिटी में अगर रह जाए तो वो engine को ज़्यादा नुकसान नहीं करता है। तो ये भी एक फ़ायदा जो है engine flush वगैरह से देखने को मिल जाता है, जो engine flush का लिक्विड होता है उससे देखने को मिल जाता है। तो मैंने आपको डिटेल में सारे पॉइंट समझा दिए। यहाँ पे आपको ये भी राय देना चाहूँगा कि अगर ऐसा बार बार होता है कि आपका जो engine है गाड़ी का वो बहुत ज़्यादा गंदा है, तो यहाँ पर आप एक और काम कर सकते हो कि आप फ्रिक्वेंटली दो बार, जैसे कि आपने engine ऑयल नया डाला, उसके बाद आप कोशिश करना कि कम से कम हज़ार किलोमीटर बाद ही आप दोबारा से engine को फिर से चेंज कर दो।
अगर दो तीन बार फ्रिक्वेंटली आप engine ऑयल को भी नया चेंज कर देते हो तो वो engine ऑयल भी अपने अंदर से जो हमारे engine के अंदर गंदगी है उसे बाहर निकाल देता है। उसी टाइम पे साथ में आप चाहो तो engine flush को भी परफॉर्म कर सकते हो। ये सारे मिलकर बेहतर तरीके से engine को क्लीन कर देते हैं। तो उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.